अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे मोस्ट पावरफुल ड्रामास जो कि आपका माइंड बदल देंगे। इन ड्रामास का मकसद ही इस बात का शऊर देना है कि मुआशरे में ड्रामास किस तरह बदलाव लाते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल मेरा दर्द बेज़बान। मेरा दर्द बेज़बान एक पावरफुल मैसेज देता ड्रामा सीरियल है। मेरा दर्द बेज़बान का मरकज़ी ख्याल हमारे मुआशरती निज़ाम की दो इंतहाओं से मुतालिक है। या तो हम इंतहाई मजहबी हैं या तो इंतहाई जदीद, और दोनों को फ़ख्र है कि वो सही है और दूसरा गलत रास्ते पर है। मुआशरे में ये एक आम रिवाज है कि लोग सिर्फ दूसरों को खुश करने के लिए खुद को और अपने ख्वाबों और मकासद को बदलते रहते हैं। ख़ास तौर पर ख़वातीन की बात की जाए जो कि मुसलसल बदलती रहती हैं और बाज़ औक़ात दूसरों को मुतमईन करने के लिए अपने जज्बात पर जुल्म करती हैं। दो मरकज़ी किरदार सोहा और सवेरा की लाइफ दिखाई गई है जो एक दूसरे से मुख्तलिफ नुक्ता नज़र रखती हैं। कास्ट में समी खान, लुबना असलम, सीमी पाशा, सोनिया हुसैन, आयशा उमर, उज़्मा ताहिर, सिदरा बतूल शामिल हैं। ड्रामा सीरियल चमक दमक। चमक दमक एक पावरफुल सीरियल है जो आपका जहन तबकाती फ़र्क के हवाले से तब्दील कर देगा। ड्रामे में दिखाया गया है कि रामीन एक सादा लड़की है। वो एक आम घराने से ताल्लुक़ रखती है। उसके वालिद एक लाइलाज बीमारी में मुब्तला हैं और रामीन की वालदा को रामीन की शादी फराज से करने की अपनी ख्वाहिश के बारे में बताते हैं, जो उसके भतीजे और रामीन के पहले कज़न है। रामीन की वालदा को अपनी आखिरी ख्वाहिश बताने के चंद दिनों बाद रामीन के वालिद का इंतकाल हो जाता है। दूसरी तरफ रामीन हुमायूं के साथ मोहब्बत करती है जो एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखता है। जब हुमायूं की वालदा रामीन के लिए हुमायूं की तजवीज़ लेकर रामीन के घर आती हैं तो वो तबकाती फ़र्क और रामीन के वालिद की आखिरी ख्वाहिश की वजह से मौका पर ही इनकार कर देती हैं। कास्ट में समिया बख्श बतौर रामीन, आगा तलाल बतौर हुमायूं, राईद मोहम्मद आलम बतौर फराज शामिल है। ड्रामा सीरियल भरम। भरम को देखकर आपको यकीन आएगा कि एक अच्छी लाइफ गुजारने के लिए कुछ चीज़ों का भरम रखना किस कदर ज़रूरी है। ड्रामे में वहाज अली को एक स्टूडेंट दिखाया गया है जो कि बड़ी गहराई और हिकमत का इजहार करता है, जो कि उसकी उम्र से भी कहीं ज़्यादा है। ड्रामे में दिखाया गया है कि वहाज अली पेशे के एतबार से एक एफ एम आर जे है और इस उम्र में वो एक बेहतरीन शायर और फ़लसफ़ियाना ख़यालात के मालिक है। ड्रामे के दीगर कास्ट में नूर खान, अरसलान भट्ट, टीपू शरीफ, किंजा मलिक, सलमा हसन और मोहसिन गिलानी शामिल हैं। वहाज ड्रामे में एक ऐसे शख्स का किरदार अदा कर रहे हैं जिसे फ़लसफ़ा भी पसंद है और शायरी भी, लेकिन जुनून की हद तक। ड्रामा बहुत सारे ट्रैक्स लिए हुए है, लेकिन सब ट्रैक्स एक मेन पॉइंट के साथ ऐसे बंधे नजर आए कि व्यूअर्स दाद दिए बगैर रह ना सके।
ड्रामा सीरियल बिच्छू। बिच्छू एक ऐसी कहानी है जो महानूर यानी मारिया मलिक और आफरीन यानी सैयद अदूबा अनवर नामी दो बहनों के गिर्द घूमती है। दोनों ही ड्रामे की कहानी के मोड़ में अहम किरदार हैं। आफरीन एक इंतहाई अनापरस्त, मगरूर और बदतमीज लड़की है, जबकि दूसरी तरफ महानूर एक सीधी सादी प्यारी बच्ची है। वो बहुत सीधी और ईमानदार है। अगरचे अबरार के लिए उसके दिल में एक खास जगह होती है, लेकिन आफरीन को उनके रिश्ते पर बहुत रश्क आता है। उनके ताल्लुकात को मजीद खराब करने के लिए आफरीन उनके दरमियान गलत फहमियां पैदा करती है। ड्रामे का नाम बिच्छू इस बात को जाहिर करता है कि आप जहरीली फितरत के इंसान को जितना मर्जी सपोर्ट कर लें, उसने आपको डसना ही है। ड्रामा सीरियल दास्तान। दास्तान हमें एक पावरफुल मैसेज देता है, वो ये कि वक्त का काम है गुजर जाना, और वक्त अच्छा हो या बुरा गुजर ही जाता है, लेकिन गुजरा हुआ वक्त बहुत सी दास्तानें छोड़ जाता है और ये कि कुछ सहनों में अमर होकर रह जाता है। बर्रे सगीर पाक हिंद की तकसीम और इसके नतीजे में पाकिस्तान की आज़ादी पर मबनी ये कहानी 1947 और 1956 के दरमियान पेश आती है। इस ड्रामे में बानो की कहानी पेश की गई है, जो 1947 से पहले के दौर में लुधियाना गैर मुनकसिम पंजाब में वाक़या में रहने वाली एक करीबी मुसलमान खानदान की लड़की थी। कहानी इन आजमाइशों और मुसीबत के बारे में है जिनका सामना बानो ने अपनी जिंदगी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के लिए वक्फ करने का फैसला करने के बाद किया। दास्तान अपनी नौइयत का पहला मंसूबा है जिसे पाकिस्तानी मीडिया ने उठाया है। इस ड्रामे की तैयारी महीनों पहले शुरू हुई थी और फिल्म बंदी में सिर्फ दो माह से ज्यादा का अरसा लगा था। इसे अब तक की बेहतरीन पाकिस्तानी टेलीविजन सीरीज में से एक समझा जाता है। ड्रामा सीरियल आखिर कब तक। आखिर कब तक में बहुत सारे सोशल इश्यूज डिस्कस हुए हैं। आखिर कब तक एक ऐसा ड्रामा है जिसने ख़वातीन के इन मसाइल को उजागर किया है जिन पर बात करने से पहलू तही की जाती है। इस ड्रामे की मुनफरिद बात यह है कि इसने ख़वातीन को हिम्मत, हौसला और मजबूत बनने की तरगीब दी है। ड्रामे में दिखाया गया है कि घर का माहौल किस तरह सफिया की बेटियों पर असरअंदाज होता है। फजर यानी सरहा असगर अपनी माँ का ही अक्स है, एक डरी सहमी लड़की जो अपने लिए भी आवाज नहीं उठा सकती, जबकि दूसरी तरफ नूर यानी उशना शाह है जो अपने घर की खवातीन से मुख्तलिफ शख्सियत की मालिक है। एक ऐसी मजबूत लड़की जो अपने घर में होने वाली नाइंसाफियों पर आवाज उठाती है और अपनी माँ और बहन के लिए ढाल बनती है और हर चैलेंज का सामना करती है। ड्रामा सीरियल दश्त अना। दश्त अना 2017 को ऑन एयर हुआ। ये लव एक्शन सीरियल है जो कि बहुत ही पावरफुल मैसेज देता है। ये ड्रामा सीरियल दश्त अना की अक्सबंदी कुओं के बाग में की गई, जो खानदानों के दरमियान तनाज़ा की वजह है। इस ड्रामे की कहानी भी रिवायती तौर पर जर ज़मीन और जन ने इस दुश्मनी पर चलते का काम किया। दुश्मनी की आग में दोनों खानदानों के मर्दों के कत्ल के बदले में मासूम लड़कियों को वनी की भेंट चढ़ाया गया है। तालीम की रोशनी की वजह से कई नस्लों की दुश्मनी का इख्तिताम होता है, मगर ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाने की लालच और कारोबारी रकाबत इन अना के पुजारी खानदानों को एक बार फिर एक दूसरे का दुश्मन बना देती है। मोहब्बत की बदौलत दो खानदानों में दुश्मनी का इख्तिताम होता है। ड्रामा सीरियल दश्त अना के अहम फनकारों में औरंगजेब लखारी, मोहसिन गिलानी, नैयर इजाज, बबरिक शाह, राहीला आगा, किंसा मलिक शामिल हैं। ड्रामा सीरियल सिम्मी। सिम्मी की कहानी में गैरत के नाम पर कत्ल जैसे मौजू को पेश किया गया है। ड्रामा तफरी के साथ मालूमाती भी है। इस ड्रामे में कारोकारी और गैरत के नाम पर कत्ल जैसे मसाइल को पेश किया गया है। इसके अलावा माँ और बच्चे की सेहत के हवाले से भी आगाही दी गई है। एक टॉपिक खत्म होता है तो दूसरा शुरू हो जाता है। इस ड्रामे की कहानी काफी इंटरटेनिंग है, ताहम ये मसाइल को भी अवाम के सामने पेश करेगी और उसका हल बताएगी। इस ड्रामे ने व्यूअर्स को आगाही दी और हिम्मत दी कि आप अपनी आवाज़ दुनिया तक पहुंचाएं। ड्रामा सीरियल बंद खिड़कियां। बंद खिड़कियां एक पावरफुल मैसेज देता ड्रामा है जिसने हमारे बीमार मुआशरे की सोच तब्दील की। इस सीरियल की राइटर सीमा मुनाफ है, जबकि कास्ट में आगा अली, सारा खान, अनम फयाज, साजिद शाह, अकबर शाह, सीमी पाशा, मरियम मिर्जा और आगा मुस्तफ़ा काबिल जिक्र हैं। बंद खिड़कियां की कहानी का बुनियादी मकसद इन रिश्तों की अहमियत सामने लाना है जिसे आम पर गैर अहम समझकर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। ड्रामे की कहानी मौजूदा माशरती सूरत हाल की अक्कासी करती है, जिसमें रिश्तों के उतार चढ़ाव भी बयान किए गए हैं। ज्वाइंट फैमिली में जहां खुशियां हैं, वहीं तरह तरह के मसाइल भी दरपेश हैं। एक लड़का ये समझता है कि वो अपनी जिस कज़न से मोहब्बत करता है वो सिर्फ उसी की है, लेकिन ऐसा नहीं होता और यहीं से कहानी एक नया मोड़ लेती है। ड्रामा सीरियल मेरे हमनशी। मेरे हमनशी इस वक्त एक पावरफुल मैसेज देता सीरियल है जिसमें तालीम की अहमियत दिखाई गई है। इसमें एक लड़की की स्ट्रगल दिखाई गई है। इसमें एक लड़की दिखाई जा रही है जिसके बचपन में खानदान में ऐसे हादसात हुए जो उसके जहन में रह गए। उसकी वालदा को गुर्दे की तकलीफ हुई, लेकिन इलाके में खातून डॉक्टर दस्तयाब न होने की वजह से उन्हें अस्पताल नहीं ले जाया गया, जिसकी वजह से उनकी मौत हो जाती है। इसीलिए वो डॉक्टर बनना चाहती है। इस लड़की ने इस इलाके में रहते हुए एफएससी की है। इस लड़की के दाजी ने इलेक्शन लड़ा, इस इलाके में कॉलेज बनवाया। इस घर के जो बड़े दिखाए हैं, इस लड़की के ताया और इनके बड़े बेटे इसके साथ खड़े हैं। वो इसको शहर लेकर जाते हैं, इसे इम्तिहान दिलवाते हैं और वो डॉक्टर बन जाती है। व्यूअर्स को यकीनन इससे मोटिवेशन हासिल करनी चाहिए। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन, जो कि पावरफुल मैसेज ड्रामास पर मबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।